नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको अर्थराइटिस के दर्द से राहत पाने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन घरेलू उपाय के बारे में बताने वाली हूँ। अर्थराइटिस यानी कि जोड़ों की बीमारी, जिसे आम भाषा में गठिया कहा जाता है, यह उम्र से जुड़ी बीमारियों में सबसे कॉमन है। अर्थराइटिस में व्यक्ति के जोड़ों में तेज दर्द होता है। हालाँकि यह दर्द शरीर के किसी भी जोड़ में हो सकता है, लेकिन अर्थराइटिस से पीड़ित ज़्यादातर लोग घुटनों में दर्द की शिकायत से ही परेशान रहते हैं। घुटनों में दर्द के कारण रोगी के जोड़ों में अकड़न या फिर घुटने को मोड़ने में भी मुश्किलें होती हैं। कभी-कभी यह जो दर्द होता है ना, वो असहनीय भी हो जाता है। अक्सर लोग अर्थराइटिस के कारण तेज दर्द और सूजन को नियंत्रित करने के लिए दवाइयों का सहारा लेते हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको इस समस्या से राहत पाने के लिए एक प्राकृतिक लेप के बारे में बताने वाली हूँ, जिसे आप आसानी से घर पर भी बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की हमारी जानकारी। इसको जानने से पहले बस एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमारी आने वाली जानकारियों को देख सकें और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। इसके साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। अगर आप भी अर्थराइटिस के दर्द से छुटकारा पाने के लिए घरेलू उपायों की खोज कर रहे हैं ना, तो सरसों के तेल से बनने वाले इस लेप को आप आजमा सकते हैं। सरसों के तेल में भरपूर मात्रा में पाए जाने वाला सेलेनियम और मैग्नीशियम एक एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट के रूप में काम करता है और शरीर से नुकसानदायक टॉक्सिन्स को भी बाहर निकालता है। दोस्तों, सरसों गर्माहट पैदा करती है, जिसके कारण इसे प्रभावित स्थान पर लगाने से तापमान बढ़ता है और आपको दर्द में काफ़ी राहत भी मिलती है। दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ कि अर्थराइटिस के दर्द को दूर करने के लिए आप इस लेप को कैसे बना सकते हैं और आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है। इसके लिए आपको ज़रूरत होगी ताज़ा पिसा हुआ सरसों एक चम्मच, शहद एक चम्मच, नमक एक चम्मच और बेकिंग सोडा एक चम्मच। दोस्तों, सबसे पहले तो एक बाउल लेकर उसमें पिसी हुई सरसों ले लीजिए, फिर इसमें शहद, नमक और बेकिंग सोडे को भी मिला लीजिए। इन सारी चीज़ों को एक साथ अच्छी तरह से मिलाकर इसका एक गाढ़ा लेप बना लीजिए, ओके। फिर इस तरह सरसों के लेप को दर्द के स्थान पर लगाइए। अब 20 से 30 मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए, इसके बाद साफ कर लीजिए। दोस्तों, इस उपाय को दिन में दो बार करना है आपको।
सरसों के लेप को नियमित रूप से लगाने से कुछ ही दिनों में आपके दर्द से आपको राहत मिल जाएगी दोस्तों। फिर देर कैसी? अर्थराइटिस के दर्द को दूर करने के लिए आप आज ही इस उपाय को ज़रूर अपनाइए। इससे आपको बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। ओके? तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी। आपको यह अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमको, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।